ही नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Kumar स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल Invest For Wealth पे। दोस्तों बात करेंगे कल मार्केट कैसा रहेगा, कौन से स्टॉक्स मूव कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर हिट कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। नीचे डिस्क्रिप्शन में यार आपको Angel Broking, Upstox, Alice Blue में demat account opening के लिंक मिलेंगे और भी कई सारे ब्रोकिंग के लिंक मिलेंगे। अगर आप हमारे लिंक से किसी भी ब्रोकिंग में demat account ओपन करवा रहे हो तो 12 जून को यानी 12 तारीख को हमारा एक वेबिनार होने वाला है जहां पे हम stock market के बहुत सारे इंपॉर्टेंट थिंग्स डिस्कस करने वाले हैं ट्रेडिंग के लिए, ट्रेडिंग के रिलेटेड बेसिकली। तो अगर आप अकाउंट ओपन करवा रहे हो हमें स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा इस नंबर पे, तीन चार ट्रेड कर लीजिएगा, हम आपको ऐड कर लेंगे उस वेबिनार में भी और हमारे पेड ग्रुप में भी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर बैंक निफ्टी की बात करें, आज बैंक निफ्टी भैया काफ़ी पेचीदा रहा, मार्केट बड़ा तगड़ा गैप डाउन ओपन हुआ है। गैप डाउन यहाँ पे देखेंगे, गैप डाउन ओपन होने के बाद मार्केट स्लो एंड स्टडी जो है नीचे ही गया है, लेकिन वॉलेटिलिटी के साथ गया है। यहाँ पे देखेंगे फर्स्ट ट्रेड हमारा बाइंग हमने किया, डब्ल्यू पैटर्न यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, डब्ल्यू पैटर्न मिला। डब्ल्यू पैटर्न में हमने आज बाइंग किया। बाइंग में क्या हुआ भाई, यहाँ पे हमारा थोड़ा सा ऊपर जाने के बाद हंड्रेड पॉइंट के अराउंड ये उसने मूव दिया है, उसके बाद इसने हमारा एसएल खा लिया। अगेन सेकंड ट्रेड हमने लिया, यहाँ पे अच्छा खासा हमारा टारगेट हिट हो गया। फिर दूसरा, तीसरा ट्रेड, थर्ड ट्रेड जो हमारा है ये एक्टिवेट ही नहीं हुआ। ये हमारा कुछ यहाँ पे ट्रेड्स थे। हाँ, फोर्थ ट्रेड यहाँ पे भी हमने थोड़ा सा लिया था, वो हमें अच्छा खासा बीच में पॉइंट मिल गया था जो कि यहाँ पे लगा नहीं हुआ है। अगर आप निफ्टी में देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। लास्ट वाला ये ट्रेड हमने लिया था लास्ट में, जो कि यहाँ पे अप्रॉक्स अप्रॉक्स हमारा टारगेट हिट कर दिया था। तो ये हमारे कुछ ट्रेड्स थे आज के। देखिए मार्केट में एक चीज़ आपको समझाने की मैं कोशिश करूँगा, बैंक निफ्टी में सारा रिमूव कर दे रहा हूँ, रिमूव ऑल ड्रॉइंग, एंड मैं वन डे के टाइम फ्रेम पे आ जाऊँगा। अभी मार्केट में क्या सिनेरियो बन रहा है, जो मैंने आपको लास्ट कुछ दिनों में कहा था कि भैया मार्केट को अगर ऊपर जाना है तो हमें डब्ल्यू पैटर्न चाहिए नीचे। अब कुछ ऐसा लग रहा है मार्केट ऊपर से फॉल किया है, ऊपर गया है, सेम एग्जैक्ट इस रेंज में रजिस्टर सपोर्ट ले रहा है। अगर कल में हमें तेजी मिल जाती है, इसके नीचे मार्केट नहीं निकलता है, तो एक बहुत सुंदर और बहुत बड़ा सा डेली टाइम फ्रेम पे हमें डब्ल्यू मिलने वाला है, जो कि मार्केट को हिला कर रख देगा पूरे, यानी मार्केट में बहुत तेजी बुल रन शुरू होगा। लेकिन वो कब होगा? क्या कल यहाँ पे हम बाय कर ले, कॉल्स बाय कर ले? जी नहीं। ये शुरू कब होगा? ये शुरू होगा इस रेंज के निकलने के बाद, जो कि 34,500 का रेंज है। एक दिन लगे, दो दिन लगे, चार दिन लगे, होल्ड करे, इस तरह से करके जाए, जैसे मर्जी जाए, अगर इस लेवल्स को निकालता है तो एक डब्ल्यू पैटर्न यहाँ पे हमें क्रिएट होता हुआ नजर आ जाएगा। बट अगर कल के डे में ये सारे लेवल से ध्वस्त करता है, जो कि 33,000 का राउंड लेवल है, 33,000 का लेवल ये ध्वस्त करता है, तो बत्तीस पाँच सौ आने से, thirty two thousand five hundred आने से इसको रोकना मुश्किल रहेगा। ये हमारा सिनेरियो, ये हमारा प्लानिंग है बेसिकली। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे एक चीज़ आपको दिखाऊंगा। कल मैंने आपको डिस्कशन किया था, कल मैंने आपसे डिस्कशन किया था कि भैया मार्केट अगर बाई चांस से गैप डाउन खुल रहा है, यानी कि इन लेवल्स के ऊपर अगर नहीं निकल पा रहा है, जो कि है चौंतीस छः सौ या फिर चौंतीस चार सौ, तो मार्केट में सेलिंग आ सकता है।
राइट। तो अभी अगर हम देखेंगे कल एक नया वीक हमारा स्टार्ट हो रहा है, फ्राइडे का डे है, प्रीमियम्स हाई रहने वाले हैं। अगर तो मार्केट हमारा गैप डाउन खुल रहा है, गैप डाउन या फिर फ्लैट खुल के ये लेवल ब्रेक कर रहा है जो कि 33,200 है, 200 के नीचे अगर सस्टेन कर रहा है तो हम एक इमीडिएट लेवल पे सेलिंग ले लेंगे। लेकिन क्वांटिटी हमारी बहुत बड़ी नहीं रहनी चाहिए, क्वांटिटी छोटी रहनी चाहिए। इसके पीछे का लॉजिक क्या है, क्वांटिटी क्यों छोटी रहनी चाहिए हमारी? क्योंकि मार्केट ने काफ़ी अच्छा गैप डाउन किया है और यहाँ पे मार्केट निचले स्तरों पे स्टे कर रहा है, यानी कि यहाँ पे नीचे जाने की कोशिश किया, ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर लास्ट वाले टाइम पे देखिए रुक रहा है, मतलब यहाँ पे हॉल्ट ले रहा है मार्केट। तो अगर ये अच्छा, अगर ये नीचे सस्टेन नहीं कर पाया, एकदम से हो सकता है नीचे जाए ये 34,000 के आसपास से, एक 33,000 के आसपास से एक बड़ा रिजेक्शन इसको मिले, एक बड़ी बाइंग मिले और मार्केट एकदम से रॉकेट की तरह ऊपर बढ़े। और जैसे ही मार्केट ये रेंज सारे निकालेगा, ये रेंज हो गया, ये ये हो गया, ये सारे लेवल जैसे निकालेगा, एक बड़ी शॉर्ट कवरिंग भी हो सकती है। जिन्होंने आज शॉर्ट किया है ये सबकी शॉर्ट कवर कर सकते हैं और मार्केट में एक रैली मिल सकता है ऊपर साइड के लिए। इसलिए थर्ड यहाँ इसके नीचे हम करेंगे सेल जरूर, लेकिन क्वांटिटी हमारी कम रहेगी, बड़ी क्वांटिटी हम इन्वॉल्व कर लेंगे 33,000 के बिलो, क्योंकि पिछले 3 दिनों का जो है वो लो है वो, और साथ ही साथ उस लेवल को अगर ये ब्रेक करता है तो फिर डब्ल्यू पैटर्न जो हमारा बनने बनना था वो कैंसिल हो जाएगा। तो ये सिनेरियोज हमारे पास रहने वाले हैं। एंड बाइंग हम कहाँ पे प्लान करेंगे? अगर मान लीजिए मार्केट गैप अप खुल गया, मार्केट यहाँ पे कहीं खुल गया इस लेवल के 500 के आसपास या 600 के आसपास, बड़ा गैप अप खुल गया, तो हम बाइंग कहाँ पे करेंगे? हम प्लान करेंगे सिर्फ और सिर्फ ये 600 का लेवल निकालने का, जो कि आज के डे का हाई है। अगर आज के डे का हाई निकालता है, अगर गैप अप खुलता है और आज के डे का हाई निकालता है तभी प्लान करेंगे। हो सकता है देखिए जब पहले बार मार्केट नीचे आया है ना, 2 दिन पहले मार्केट ऊपर जा रहा था, ये सब यार जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ ना बहुत काम आएंगी। यही प्राइस एक्शन है, असली प्राइस एक्शन जो है ये यही है। वो candle stick pattern, chart pattern तो ठीक है, बट असली प्राइस एक्शन प्राइस का बिहेवियर है। अब मार्केट क्या कर रहा था, ऊपर जा रहा था, 2 दिन हमें देखिए मार्केट ऊपर जाता हुआ मिला, आज मार्केट डाउन आया है। तो जब मार्केट डाउन आया है, इतना बड़ा गैप डाउन खुला है यहाँ से लेके यहाँ तक, तो जब ये फर्स्ट पुल बैक लेगा ना, तो जो यहाँ पे सारा गैप है, यहाँ पे जो नहीं सेल कर पाए हैं वो सब एक्टिव होंगे, वो सब सेल करने की कोशिश करेंगे। तो कभी भी फर्स्ट पुल बैक में वो ऊपर सीधा नहीं निकलेगा, वो एक बार जरूर नीचे आएगा। तो क्या होगा, यहाँ पे कहीं अगर खुलता है तो हम वेट करेंगे सेलिंग आने का। अगर सेलिंग आता है यहाँ पे कहीं, यहाँ पे ये रेजिस्टेंस फेस करता है और फिर एक पॉजिटिव कैंडल मिलता है हमें, एक बुलिश कैंडल मिलता है, तो हम बाइंग साइड के लिए प्लान करेंगे। गाइस बहुत सारे लोग कहते हैं कि मैं बहुत फास्ट और बहुत जल्दी बोलता हूँ, कमेंट्स में कई बार पढ़ता हूँ। अगर आपको लगता है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। मैं ये सोचता हूँ कि कम समय में ज़्यादा नॉलेज आपको दे पाऊँ। अगर किसी को लग रहा है कि मैं तेज़ बोल रहा हूँ तो स्लो मोड भी ऑन करके आप देख सकते हो, या कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा। ये हमारा बैंक निफ्टी का प्लानिंग रहने वाला है। निफ्टी की प्लानिंग अगर हम बात करें तो निफ्टी में कुछ ज़्यादा है नहीं समझने के लिए, सिमिलर बैंक निफ्टी के ही था बाजार, और जब भी दोनों सिंक रहते हैं तो मज़ा आता है काम करने का। एग्जैक्टली वही चीज़ें हैं, डब्ल्यू पैटर्न वही डिस्कशन है कि ऊपर गया, ऊपर से नीचे आया है, अभी फिर इसे ऊपर जाएगा तो नीचे डबल बॉटम बना के ऊपर निकल जाएगा। 3 दिन पहले का लो, और एक दिन आज का लो, चार दिन का लो एक जगह पे हो गया है। एग्जैक्टली इस लेवल को जिस दिन ब्रेक करेगा पानी पानी है, ठीक। और यहाँ पे मैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर आ जाऊँगा फटाफट से। आज कल हमें क्या ट्रेड करना है, देखिए कल अगर हम सात सौ अस्सी के नीचे ट्रेड करते हैं, बहुत कम क्वांटिटी होनी चाहिए क्योंकि बहुत तगड़ा स्ट्रॉन्ग लेवल है सात सौ चालीस पे, तो मैं तो कहूँगा कि निफ्टी में सेल करने की ज़रूरत नहीं है। निफ्टी सेल करना है सिर्फ सेवन फोर्टी के बिलो, उससे पहले हम निफ्टी में सेलिंग नहीं करेंगे। हाँ, बाइंग हमें करना है आज का डे हाई अगर ये निकाल ले रहा है फिफ्टीन नाइन फिफ्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड के ऊपर का अगर हाई निकाल ले रहा है तो हम बाइंग साइड में प्लान करेंगे। इवन बाइंग थोड़ा सा आप अग्रेसिव कर सकते हैं, इसके पीछे का लॉजिक क्या है मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, लास्ट टाइम इसमें बाइंग कहाँ से आया था, मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा था ये रेंज में। उसके बाद जब ये इस लेवल का ब्रेकआउट किया, यहाँ पे इसने रिटेस्ट किया, जब ये इस लेवल का ब्रेकआउट किया है तो अच्छा खासा रैली आया है। एग्जैक्टली आज क्या हुआ है, आज मार्केट जब ऊपर यहाँ, यहाँ पे कहीं मार्केट खुला है और इसी लेवल का ब्रेकडाउन करके मार्केट नीचे आ गया है। तो अगर इसके ऊपर ये निकाल दे रहा है फिफ्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड के ऊपर निकाल दे रहा है तो सोलह हज़ार तक का एक लेवल हमें देखने को मिल जाता है और फिर सोलह हज़ार के ऊपर हम बढ़िया बाइंग कर सकते हैं। अगर फ्लैट खुल रहा है, फ्लैट खुल के इधर क्रॉस कर रहा है, इधर इधर या इधर ऊपर नीचे कहीं भी क्रॉस कर रहा है, हम बाइंग या सेल कर सकते हैं। बड़ा गैप अप में आपको वही सेम सिनेरियो अपनाना है। अगर नाइन हंड्रेड के ऊपर खुलता है तो वेट करना है, प्राइस एक्शन देखना है। बड़ा गैप डाउन खुलता है तो जैसे ही ऊपर आता है फिर प्राइस एक्शन देख के सेल करना है। ये हमारा सिनेरियो रहने वाला है। अभी हम बात करेंगे स्टॉक्स के बारे में। तो पहला स्टॉक हमारा है रिलायंस इंडस्ट्रीज़। रिलायंस में आज भी हमने हमने ट्रेड लिया है और काफ़ी बढ़िया भी रहा है। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ बहुत सुंदर से जोन पे खड़ा हुआ है। अगर मैं इसको सब कुछ रिमूव करके वन डे के टाइम फ्रेम पे आऊँगा, आपको यहाँ एक चीज़ समझ में आएगी वन डे के टाइम फ्रेम पे। देखिए रिलायंस ने क्या किया है, दो दिन लगातार डोजी टाइप का कैंडल बनाया, लेकिन जितना ये बुलिश हुआ था उसका फिफ्टी परसेंट ये ऑलरेडी सिक्सटी एट परसेंट ऑलरेडी इरोड कर चुका है, सेवेंटी परसेंट। अगर इसमें आज का लो ब्रेक होता है तो इसमें एक सेलिंग आनी चाहिए। इवन ये लेवल आप देखिए एग्जैक्टली इस लेवल के आसपास ये यहाँ पे भी सपोर्ट लिया है, यहाँ पे भी थोड़ा सा हॉल्ट है, यहाँ पे भी लगातार इस जगह पे रुक रहा था। तो अगर ये एक बार टू फोर फाइव सेवन के बिलो आ जा रहा है तो एक अच्छी खासी हमें सेलिंग देखने को मिल सकती है। कल हम सेलिंग प्लान करेंगे टू फोर फाइव सेवन के बिलो, और बाइंग हमें कहाँ प्लान करना है, एग्जैक्टली जहाँ से डबल टॉप बना है और एम पैटर्न टाइप का डबल टॉप जहाँ से बना, डबल टॉप का अगर ये ब्रेकआउट कर दे रहा है यानी पच्चीस सौ दस के ऊपर हम बाइंग प्लान करने वाले हैं, जो कि आज भी हमारा बाइंग का यही लेवल था, बट ये क्रॉस नहीं कर पाया। नेक्स्ट हमारे पास स्टॉक है पावर ग्रिड। पावर ग्रिड की अगर हम बात करें, मैं पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन यहाँ पे लगा ले रहा हूँ। पावर ग्रिड की बात करें, देखिए गिरते हुए मार्केट में भी ये स्टॉक तेजी में था, तो सोचिए कल अगर मार्केट तेज हुआ तो थोड़ा सा इसको हिम्मत दिखाना चाहिए। वन डे के टाइम फ्रेम पे अगर इस पर आएंगे तो एक बुलिश कैंडल हमें देखने को मिल रहा है। Remove all drawing. Bullish candle आया कहाँ से? बुलिश कैंडल आया है इस रेंज के अराउंड से, जो कि इसका लास्ट सपोर्ट एरिया था, और उसके पीछे यहीं पे रेजिस्टेंस एरिया। थोड़ा इसको आप एक्सपेंड करोगे तो आपको समझ में आएगा कि पीछे यहीं पे इसने रेजिस्टेंस भी इसके आसपास में लिया था।
तो ये एक डिमांड एरिया है इसका, और 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर हम आएंगे तो हमारे पास देख पा रहे हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे अच्छा खासा बाइंग आया है। तो अगर हमें सेलिंग करना है, ये चीज़ तो समझ में आ रहा है 221 के नीचे अगर नहीं जाएगा तो हम सेलिंग तो इसमें करने ही वाले नहीं है, बट बाइंग हम आज के हाई के ऊपर प्लान कर सकते हैं या फिर इस लेवल के ऊपर प्लान कर सकते हैं, क्योंकि 230 का लेवल है। 230 का लेवल अगर ये ब्रेकआउट कर रहा है तो हमें अच्छा खासा टारगेट मिल सकता है। वन वे टारगेट हमें 235 और उसके ऊपर का 236 तक का भी मिल सकता है। 1 से 2 रुपये का स्टॉप लॉस रहेगा। टारगेट हमें बहुत सुंदर वन इस टू टू तक का टारगेट हमें वन इस टू टू का भी मिल सकता है, नज़र हमें रखना होगा यहाँ पे। नेक्स्ट स्टॉक हमारे पास है टी सी एस। टी सी एस की अगर हम बात करें तो टी सी एस में लास्ट वाले टाइम पे अच्छी खासी बाइंग हमें देखने को मिल गई है, वॉल्यूम्स भी काफ़ी सुंदर हैं। अगर कल मार्केट में तेज़ी आती है या फिर ऊपर जाने का कोई सिनेरियो बनाता है, देखिए मॉर्निंग यहाँ पर मॉर्निंग स्टार भी हो गया है, तो अगर ऊपर जाता है तो हम बत्तीस सौ चौरानवे रुपये के ऊपर 3294, 3295 के ऊपर हम बाइंग कर सकते हैं। एग्जैक्टली जहां से बड़ी बाइंग आई है, अगर ये लेवल को ये ब्रेक डाउन कर दे रहा है तो हम सेलिंग भी कर सकते हैं। यहाँ पे पीछे बढ़ ज़्यादा या वन डे के टाइम फ्रेम पे मुझे जाने का ज़रूरत भी नहीं लग रहा है। हाँ, स्टॉक बहुत ज़्यादा बीरिश है, बट यहाँ पे बाइंग करना थोड़ा सा खतरा होता है, इसलिए जब भी आप बाइंग का ट्रेड लोगे क्वांटिटी थोड़ा सा कम रखिएगा और सेलिंग थोड़ा सा यहाँ पे एग्रेसिव हो सकता है, लेकिन बाइंग का ट्रेड जब भी आप लेंगे क्वांटिटी थोड़ा कम रहेगा, ये ध्यान में रखिएगा। होप करता हूँ गाइस वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you.